कांग्रेस पिछड़ा वर्ग विभाग के मुखिया ताम्रध्वज साहू ने उस खबर को खारिज किया है जिसमें उनके मुख्यमंत्री के समक्ष चुनाव लड़ने की चर्चाएं बताई जा रही थी। साहू ने कहा कि ना तो मैंने कभी कोई इच्छा जताई है और ना ही मेरा कोई विचार विधानसभा चुनाव लड़ने का है। कांग्रेस पिछड़ा विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष ताम्रध्वज साहू और पूर्व कोषाध्यक्ष मोतीलाल वोरा के चुनाव लड़ने पर चरणदास महंत ने जो बयान दिया था, इस बयान को ताम्रध्वज साहू ने सिरे से खारिज कर दिया है। साहू ने कहा कि ना तो विधानसभा चुनाव लड़ने की उनकी कोई इच्छा है और ना ही उनसे इस मामले पर कोई चर्चा हुई है। महंत की बात को टालते हुए साहू ने कहा कि महंत से पार्टी आलाकमान की इस बात पर कोई चर्चा हुई हो तो उन्होंने ऐसा कहा हो, पर मुझसे ऐसी कोई भी चर्चा नहीं हुई है। साहू ने कहा कि पार्टी उन्हें जो भी जिम्मेदारी सौंपी उसे वो बखूबी निभाएंगे।
जिम्मेदारी मुझको मिलती है पार्टी की ओर से, मैं उसको निभाता हूँ। मैं आगे पीछे कुछ सोचता नहीं, कोई महत्वाकांक्षा रखता नहीं कि ये पद चाहिए, कुछ है ही नहीं है तो उस विषय में मैं चर्चा क्या करूँ। मैं कोई बड़ा फेस नहीं हूँ, कांग्रेस का छोटा सा कार्यकर्ता हूँ, वही रहना चाहता हूँ। बघेल जी अपने जगह लड़ेंगे जहाँ से वो हैं, दूसरे जगह क्यों जाकर। नहीं, सीएम के खिलाफ तो प्रश्न नहीं है, ऑलरेडी उनका विधानसभा क्षेत्र है, जहाँ से लड़ते आए हैं वहीं से लड़ना चाहिए।
ताम्रध्वज के इस बयान से दुर्ग विधानसभा की सीटों से दावेदारी कर चुके कांग्रेसियों ने थोड़ी राहत की सांस ली है। बहरहाल मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह के खिलाफ जनता कांग्रेस की तरफ से खुद पार्टी सुप्रीमो अजीत जोगी मैदान पर है। वहीं आम आदमी पार्टी की तरफ से सौरभ निर्वाणी चुनावी मैदान पर है। अब ऐसे में राजनांदगांव सीट पर कांग्रेस किस चेहरे पर दांव खेलेगी? देश टीवी के लिए निखिल विश्वकर्मा की रिपोर्ट।